हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11 forecast पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ENG versus AUS full stats plus info, यानी England versus Australia ODI 3, यानी कि फाइनल वनडे मैच जो खेला जाएगा from the England versus Australia series. IPL से पहले आपको फाइनल एक इंटरनेशनल मैच खेलने को देखने को मिलने वाला है। उसके बाद जो ये दोनों टीम्स के प्लेयर्स हैं, जैसे राजस्थान रॉयल्स में काफ़ी प्लेयर्स हैं, वो फाइनली चले जाएंगे यूएई और आईपीएल की बबल में शामिल हो जाएंगे। अगर हम बात करें यहाँ पे आप टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे लिंक है चैनल का, टेलीग्राम चैनल में ज़रूर जुड़ जाना। सतानवे हज़ार तीन सौ लोग से ऊपर जुड़ चुके हैं, आप पीछे ना रह जाएं, इतने सब लोगों में आप भी आ जाएँ और आप भी हमारे साथ जुड़ जाएँ। वीन्यू क्या रहेगा दोस्तों, वही वीन्यू है ओल्ड ट्रैफर्ड मैनचेस्टर, लेकिन एक चीज़ जो कंफर्म कर दी गई है कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में मॉर्गन के द्वारा कि ये जो मैच है एक नई विकेट पे खेला जाएगा, यानी कि एक फ्रेश विकेट पे खेला जाएगा। फ्रेश भी कहना मुश्किल है, क्यों भैया? क्योंकि ये ऑलरेडी स्टेडियम जो पिचेज हैं काफ़ी इन पे खेला गया है, स्पेसिफिकली मैनचेस्टर की और रोज बॉल साउथहैम्पटन में भी काफ़ी मैचेस हुए हैं। यहाँ पे आपको पता है एक ग्राउंड में ज़्यादा पिच भी हो सकती है एक से ऑब्वियसली, तो यहाँ पे जो पहले दो मैचेस के लिए पिच यूज़ हुई है उससे डिफरेंट पिच यूज़ होगी। दो स्क्वायर मतलब दो एक पिच छोड़ के जो दूसरी पिच है उसमें आपको मैच खेलने को दिखने वाला है। अगर वेदर की बात करूँ, हल्का बहुत चांसेस है बारिश का। बाकी लास्ट ओडीआईज अगर आप यहाँ कंसिडर करोगे, इंग्लैंड ने 231 किए और ऑस्ट्रेलिया ने चेज नहीं कर पाए, एक बहुत कमांडिंग पोजीशन से मैच हार गई थी और जो कि बहुत अच्छी फास्ट बॉलिंग यहाँ हमें देखने को मिली थी जोफ्रा आर्चर और क्रिस वोक्स से। लेकिन यहाँ पे हल्की सी फ्रेश विकेट है तो मुझे लगता है 252, 260 स्कोर यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है। अगर बात करें इंग्लैंड से पांच फास्ट पांच विकेटें गिरी थी फास्ट पे, तीन स्पिनर्स एक रनआउट, जबकि ऑस्ट्रेलिया की नौ विकेटें फास्ट के थ्रू गई और एक आदिल रशीद ने ली थी तो एक स्पिनर। टोटल विकेटें उन्नीस गिरी थी, फोर्टीन फास्ट को, चार स्पिनर को। लेकिन अगर देखा जाए तो यार स्पिनर के ओवर्स भी सिर्फ बीस ही थे, टोटल नब्बे से ऊपर, यानी अराउंड ninety eight point four four overs में से मैच में बीस ओवर अगर देखोगे तो सिर्फ स्पिन के थे, उस हिसाब से चार विकेटें भी कम नहीं है। न्यूट्रल मान के चलोगे पिच, बल्लेबाजों को भी लोगे, गेंदबाजों को भी लोगे, बैलेंस टीम करोगे, focus on the players you want rather than बल्लेबाजी या गेंदबाजी, because मेरे हिसाब से एक न्यूट्रल ट्रैक रहेगा। अगर हम पिछला मैच भी उससे कंसिडर करें, उसमें भी बारह फास्ट छः छः स्पिन था, और उससे पिछला मैच तो, तो वर्ल्ड कप में हमने देखा ही था, इंडिया न्यूजीलैंड जो इंडिया हार गया था सेमीफाइनल में। अगर हम बात करें यहाँ पे इंग्लैंड की, तो इंग्लैंड की टीम में जो लास्ट मैच में प्लेयर चले हैं उसमें जो रूट थर्टी नाइन, ऑइन मॉर्गन फोर्टी टू, उसके बाद यहाँ पे लोअर ऑर्डर इनका अच्छा करके गया टॉम करन थर्टी सेवन और आदिल रशीद थर्टी फाइव। विकेट्स के मामले में क्रिस वोक्स वो स्टैंड आउट, छब्बीस रन भी किए, तीन विकेटें भी ली। जोफ्रा आर्चर ने छः not out किए और तीन विकेट ली। आदिल रशीद ने एक विकेट ली और यहाँ पे सैम करन भी तीन विकेटें लेके गए थे। हालांकि टॉम करन ने दस ओवर दो मिनट में अट्ठाईस पे जीरो किया, लेकिन उन्हें विकेट नहीं मिली थी। तो इनके जो बॉलिंग थे प्लेयर्स पांचों ही अच्छे रहे थे और पांचों ही I think dream team में भी शामिल थे, यानी कि जो बेस्ट इलेवन पॉसिबल कॉम्बिनेशन था उसमें भी। यहाँ पे अगर हम बेंच की बात करें, मोइन अली आपको बेंच पे देखने को मिल सकते हैं, फिर से टॉम बैंटन देखने को मिल सकते हैं। मार्क वुड ने नी इंजरी की वजह से लास्ट मैच खेला नहीं था, इस मैच में भी लगभग कह सकते हो कि बाहर ही बैठने के चांसेस हैं।
इंग्लैंड से मुझे ज़्यादा चेंजेस नहीं दिख रहे हैं, जहां से चेंजेस दिख रहे हैं वो ऑस्ट्रेलिया की टीम। स्टीवन स्मिथ की वापसी लग रहा है कि होने वाली है। प्लेयर रोल्स देखोगे तो लगभग वही वही है यार, रोल्स तो रोल्स थोड़ी चेंज हो जाएंगे। रिसेंट फॉर्म भी जो है वही है जो मैंने आपको सीरीज से पहले की दिखाई थी। स्टैट्स प्रोफाइल देखोगे, पूरी करियर प्रोफाइल इंग्लैंड के प्लेयर्स की, सबके सब प्लेयर्स का पूरा डेटा आपको देखने को मिला। इसी तरीके आईपीएल में भी देखेगा, उनतीस प्लेयर है, उनतीस प्लेयर का डेटा मिलेगा, जिसका जहाँ से है वहाँ से मिलेगा। तो वीडियो पर सब्सक्राइब करके रखें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आती रहे। ऑस्ट्रेलिया की अगर बात करें तो यहाँ डेविड वार्नर ने छः और छः रन किए हैं, एरन फिंच ने सोलह और सेवेंटी थ्री। स्टीवन स्मिथ अभी तक नहीं खेले, एक्सपेक्टेड है इस मैच में डायरेक्ट वॉक इन करेंगे नंबर थ्री पे। मार्नस लेबुशान ने इक्कीस और अड़तालीस मैंने स्पेसिफिकली बोला था इनको ट्राई करिएगा, आपके लिए अच्छे ऑप्शन है। मिचेल मार्श ने तिहत्तर प्लस विकेट एक पहले मैच में, दूसरे मैच में एक ही विकेट मिला और रन भी एक किया था। एलेक्स कैरी दस और छत्तीस लास्ट तक टिके रहे लेकिन टीम को नहीं जिता पाए। मैक्सवेल ने कुछ नहीं किया था लास्ट मैच में, एक रन और did not bowl, इसीलिए हमने इनको लिया नहीं था। पैट कमिंस नौ ओवर एक विकेट और दस ओवर एक विकेट यहाँ पे सेकंड मैच में, तो बॉलिंग खराब नहीं करी है, तीन मेडन भी डाले, विकेट भी ली, रन्स भी किए, तो ठीक ठाक प्लेयर बन सकते हैं। मिचेल स्टार्क थोड़ी फॉर्म में दिखे, यहाँ पे मैंने जीरो लिख दिया है गलती से, तो दस ओवर एक मेडन अड़तीस पे दो करना चाहिए मुझे भैया, लास्ट मैच में दो विकेट लेके गए थे मिचेल स्टार्क। प्रॉब्लम क्या आ रही है, मिचेल स्टार्क मुझे एग्जॉस्टेड लग रहे हैं, ऐसे लग रहा है कि थोड़ा थक गए हैं, बैक टू बैक मैचेस हो रहे हैं, तो मे बी इस मैच में उनको रेस्ट दिया जाए, ये देख के चलेंगे। मिचेल स्टार्क के बाद जैम्पा है, पहले मैच में चार, दूसरे में तीन, भैया इससे अच्छा क्या देखोगे बॉलर आपके लिए, सात विकेट दो मैच में। Hazlewood actually bowled really well last match में भी, यहाँ मैंने फिर से गलत लिख दिया है, करेक्ट कर दिया गया है, मुझे माफ़ करना इसके लिए। सात not out plus दस ओवर दो मेडन सत्ताईस पे एक, भैया बहुत अच्छी बॉलिंग करी है। टोटल बीस में से इन्होंने पाँच ओवर तो इस सीरीज़ में मेडन डाल दिए, मतलब बंदा वन फोर्थ ओवर अपने मेडन डाल रहा है, विकेटें अलग ले रहा है। टिक्कर खेले थे इसको, अगर आपने लास्ट मैच देखा था जो रूट और मॉर्गन तो हिलने नहीं दे रहे थे जो रूट को, तो और जो रूट ऐसे प्लेयर है जिन्हों जिनकी फीट मूवमेंट अगर ना होना तो उनके रन रुक जाते हैं, और इतने टाइम वो रुके रहे थे, but Joe Root being Joe Root टिके रहे और थर्टी नाइन रन करके गए, और स्पिनर ने आके फिर जैम्पा ने उनको आउट किया। और प्लेयर रोल्स इनके भी देख सकते हो। स्टोइनिस मुझे यहाँ बेंच पे लग रहे हैं नौ रन प्लस दो ओवर बीस पे जीरो, क्योंकि स्टीवन स्मिथ आएंगे तो या वार्नर की जगह या स्टोइनिस की जगह, फॉर्म को देखते हुए वार्नर की जगह आएंगे तो फिर देखना होगा कि कॉम्बिनेशन कैसे बैठता है आफ्टर टॉस, इसीलिए कह रहा हूँ टेलीग्राम में ज़रूर जुड़ना। इन्होंने एक आपस में प्रैक्टिस मैच खेला था, ये उसका सारा परफॉर्मेंस है जो आपको पता है, आपस में ऑस्ट्रेलिया की टीम बनी थी, पैट कमिंस इलेवन बनी थी versus Aaron Finch eleven. Career profiles, player roles, हर चीज़ देख सकते हो जो देखना चाहो। यहाँ पे मैचेस में कितने किसने रन किए हैं, विकेट्स लिए हैं। मैनचेस्टर ग्राउंड के रिकॉर्ड्स मैंने अपडेट कर दिए हैं, प्लेयर्स वही हैं अभी भी टॉप पे, Morgan, Bairstow, Finch, Buttler, Warner. ये रन्स है इस ग्राउंड के ऊपर, और विकेट्स में दो ही नाम आ रहे हैं, आदिल रशीद ग्यारह और मोइन अली आठ। अब इसमें आप जैम्पा को भी शामिल कर लीजिए क्योंकि जैम्पा ने दो मैच में ही सात विकेट ले ली है। वर्सेस एनालिसिस देखोगे तो रन्स में फिर से यहाँ मॉर्गन, क्योंकि मैच ही सबसे ज़्यादा खेले हैं, फिर फिंच, फिर बटलर, रॉय, स्मिथ, मैक्सवेल। यहाँ पर रॉय स्पेसिफिकली ऑस्ट्रेलिया के सामने अच्छा करते हैं, लास्ट मैच में अच्छे लग रहे थे, रन आउट हो गए थे। और विकेट्स के मामले में रशीद हैं, Moeen Ali, Mitchell Starc, Chris Woakes and Pat Cummins.
प्लेयर बैटल्स अगर आपको क्विकली मैं रिवाइज करवा दूँ एक बार तो इसमें मैंने अपडेट कर दिए हैं, ज़्यादा कुछ चेंजेस देखने को मिले नहीं क्योंकि जितनी भी बैटल थी उसमें मोइन अली और स्टीवन स्मिथ थे। उसके अलावा जो थी जैसे स्टार्क टू मॉर्गन अपडेट कर दिया, अठानवे गेंद में तीन बार आउट हुए हैं। कमिंस थोड़े तंग करते हैं मॉर्गन को, 156 बॉल में चार बार किया है और कमिंस ने जो रूट को भी तीन बार किया है। इसके अलावा आप स्मिथ वाली बैटल्स पे फोकस करना, खेलने के चांस है। मॉर्गन को तीन बार तंग किया, हालांकि बॉलिंग के कम चांस है इनके, बल्लेबाजी के हैं तो रशीद ने स्टीवन स्मिथ को पाँच बार आउट किया है एंड मोइन अली ने तीन बार आउट किया। अगर मोइन खेलते हैं ध्यान रखिएगा। क्रिस वोक्स टू वार्नर 122 में चार wicket, Adil Rashid to Finch चार विकेट। लेकिन वार्नर की अगर कोई इंटरेस्टिंग प्लेयर बैटल है वो तो आपको इस सीरीज़ में देखने को मिल चुकी है, जोफ्रा आर्चर। शायद बैटल क्या बतानी है आपको, पहले मैच में आउट किया, दूसरे मैच में आउट किया, टी ट्वेंटीज़ में आउट किया, तो भैया पूरी सीरीज़ तंग हुआ है वार्नर इनसे, हर बार जोफ्रा आर्चर ने इनको आउट किया है। तो watch out for this battle again, risk लेकर वार्नर को रीव कर रहे हो और आर्चर को कैप्टन कर रहे हो तो ये चीज़ें आप कर सकते हो। लास्ट मैच में भी मैंने सेम चीज़ बोली थी आपको, नथिंग चेंजेस उसमें। Warner is a big player, maybe वो कुछ इस बार अपनी टेक्निक में, मतलब इतनी जल्दी टेक्निक चेंज नहीं होगी, but some small changes can help. तो उम्मीद करेंगे कि अगर सर्वाइव करते हैं तो आप इनको लेके चलना वार्नर को, अगर आपको लगता है सर्वाइव करेंगे, वरना ना लेके चलना। फाइनल अपडेट क्या करोगे आप, टेलीग्राम में जुड़ने के लिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जुड़ जाओगे। विकेट कीपिंग में तीन ऑप्शंस है, मैं हमेशा से कहता हूँ Alex Carey is definitely a good option for grand league, आप ज़रूर ट्राई करें। लास्ट मैच में final he he scored more points than Bairstow and Buttler I think also. बाकी बटलर ने कैच वैच भी काफ़ी किए थे तो बटलर का ये फ़ायदा हुआ था, हमने बेस्ट्रो के ऊपर इनको पिक किया था। इस मैच में I am going for Jonny Bairstow, considering a better fresh wicket हो सकती है, तो I think he can score as a opener, he can do better, तो मैंने इन्हीं को पिक किया। आप चाहें बटलर को भी ले सकते हैं, एलेक्स कैरी को भी ले सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बल्लेबाजी सेक्शन में you have you do have some fine options जिसको ग्रैंड लीग में ट्राई करेंगे सबसे पहले, जेसन रॉय और Marnus Labuschagne. Specifically Jason Roy third match है, लास्ट मैच में actually looked in good touch, मुझे लग रहा था रन्स करेंगे। जॉश हेजलवुड को सबसे अच्छे से अगर किसी प्लेयर ने खेला है तो वो जेसन रॉय थे। तंग किया था हेजलवुड को, मूवमेंट कर रहे थे क्रीज में और बहुत कम लोग ही मूवमेंट कर पाते हैं और कट कर पाते हैं उनकी स्विंग को, और ये बखूबी कर रहे थे Jason Roy, but unlucky run out हुए। I think ये आपके लिए एक डिफरेंशियल और अच्छी चॉइस इस मैच में रहने वाली है। अगर हम बात करें यहाँ पे कौन से प्लेयर्स मैं लेने वाला हूँ तो Finch, Morgan, Joe Root and Marnus Labuschagne. Finally मैंने डेविड वार्नर को रिमूव किया टीम में, सब लोगों के कैप्टन वाइस कैप्टन रह रहे थे पहले दो मैचेस में, तो थोड़ा कॉम्बिनेशन में चेंजेस कर सकते हैं लोग। Maybe for four members you can still go with Warner, but अभी के लिए मैं ये कॉम्बिनेशन के साथ हूँ। After the match, after the toss कुछ चेंज होता है, sometimes I do change, many a times in fact I do change, तो मैं हमेशा आपको टेलीग्राम पे बताता हूँ। जेसन रॉय हैं, बिल्कुल ले सकते हो। Billings is a very good player, आप देख सकते हो फर्स्ट मैच में क्या किया था, सेंचुरी मारते हैं, only centurion in the series. T twenty ले लो, ओडीआई ले लो, अकेले सेंचुरी मारने वाले प्लेयर इस सीरीज में। If Steven Smith comes in, जिसका हाई चांस है, he will be in my team, this is sure. अगर खेलते हैं तो मैं इनके बिना नहीं जाऊंगा।
अगर हम बात करें यहाँ पे ऑलराउंडर की तो वोक्स को मैंने पिक किया अपनी टीम में और यहाँ पे मैंने पिक किया मिचेल मार्श को। Glenn Maxwell can be good first match में आपने देखा था क्या किया था, बट that will depend कि कितने प्लेयर खेल रहे हैं, कैसा टीम कॉम्बिनेशन है। मुझे लास्ट मैच में लग रहा था कि मैक्सवेल will not बोल, तो मैंने उनको नहीं लिया। अगर हमें पता लगता है कॉम्बिनेशन देख के, मान लो स्टोइनिस जाते हैं बाहर, तो हाई चांस है Maxwell will bowl four to five overs, फिर हम पिक करने की सोचेंगे, अदरवाइज नहीं। स्टोइनिस का जैसे बताया, I think there is chances की ना खेलें। करन को पिक कर सकते हो आप, चाहे वो सैम करन हो चाहे वो टॉम करन हो। अगर हम बात करें मोइन अली की, खेलते हैं तो डेफिनेट पिक कर सकते हो। यार आगर को नहीं खिला रही ऑस्ट्रेलिया, जो मुझे लगा कि काफ़ी गलत है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया ने जो सीरीज़ जीत मतलब अच्छा किया था टी ट्वेंटी में, जीती तो नहीं कहूँगा, उसमें क्या अच्छा था, उसमें एश्टन आगर ही सबसे अच्छे थे, तो ये देख के चलिएगा। बॉलिंग सेक्शन में अगर हम आते हैं तो मैंने पहली पिक किया जोफ्रा आर्चर। इस सीरीज़ में आप कह सकते हो स्पेसिफिक स्पेसिफिकली ओडीआई सीरीज़ में सबसे अच्छे बॉलर रहे हैं जैम्पा और आर्चर, दोनों को मैंने पिक किया। जैम्पा ने सात विकेटें लिया अपनी टीम से, आर्चर ने छः विकेटें लिया है। जैम्पा ने चार और तीन, आर्चर ने I think तीन और तीन। तो ये दो प्लेयर्स को मैं लेके चल रहा हूँ। अब एक प्लेयर है जो अनलकी रहा है, वो है जॉश हेजलवुड, क्योंकि भैया बॉलिंग मेरे हिसाब से इसने टॉप क्लास की है। विकेट्स कॉलम में आपको लास्ट मैच में विकेट नहीं दिखी। लेना है तो आप इसको बिल्कुल ले सकते हो। मैं अभी भी आदिल रशीद के साथ हूँ, लास्ट मैच की पिटाई के बाद भी रन्स किए इन्होंने, बॉलिंग में एक ही विकेट मिली, वो भी लास्ट विकेट जो एडम एडम जैम्पा कह रहा हूँ, माफ़ कीजिएगा, जो इन्होंने विकेट कीपर एलेक्स कैरी की ली थी। अगर इसके अलावा आपको एक प्लेयर और लेना है तो यहाँ पे आप पास खुली छूट है, चाहे आप मैक्सवेल को ले लो, चाहे आप डेविड वार्नर को ले लो, सेफ जाना है तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, मैं मिचेल स्टार्क के साथ हूँ। वाई एम माफ़ कीजिएगा, मैं पैट कमिंस के साथ हूँ। Why am with Pat Cummins, six down पे बल्लेबाजी कर रहे हैं, तीन मेडन डाले थे लास्ट मैच में, एक विकेट लिया था, जनरली कैचेज में भी होते हैं, तो काइंड ऑलराउंडर का रोल मुझे दे देते हैं। ये मेरी थोड़ी डिफरेंशियल चॉइस है इस मैच की। अगर आप पैट कमिंस के साथ नहीं जाना चाहते, you can go with Warner और you can always go with Mitchell Starc और जॉश हेजलवुड। तो आप अगर ये करना चाहें बिल्कुल कर सकते हैं। टॉम क्यूरन टीम में है, मे बी ऑस्ट्रेलिया की टीम में कुछ और चेंजेस भी हों, अगर इनको लगता है कि एन रिचर्डसन आ सकते हैं स्टार्क की जगह, अगर थोड़ा सा चांसेस लग रहे हैं मिचेल स्टार्क is exhausted, तो वो हो सकता है चेंज करें। टीम प्रीव्यू अगर आप देख रहे हो, क्या देखने को मिल रहा है आपको? आपको देखने को मिल रहा है चार बैट्समैन, दो ऑलराउंडर, चार बॉलर, तो एक बैलेंस टीम। अगर आपको वार्नर लेने हैं तो बिल्कुल लीजिए, आप ऑइन मॉर्गन की जगह भी ले सकते हो या किसी और की जगह लेना है उसको ही जगह भी ले सकते हो। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी मैं किस बिहाफ से देने वाला हूँ, मेरी कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी देखो, स्टीव स्मिथ खेलते हैं तो वो ऑप्शन है, वरना I am मतलब प्रेफरिंग कि मैं यहाँ पे एक लेग स्पिनर के साथ जाऊँ, आदिल रशीद के साथ, और साथ में मैं क्या करूँगा कैप्टनसी के लिए, वाइस कैप्टनसी के लिए जो रूट के साथ। ये दो प्लेयर्स मैं स्पेसिफिकली सोच रहा हूँ। इसमें एरन फिंच भी हैं, बिल्कुल लास्ट मैच में सेवेंटी प्लस इनिंग्स खेली, आप इनको भी कर सकते हो। मेरी फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी with full eleven players and captain and vice captain. आप अपनी टीम लगाएं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मैं अपनी फिर भी भेजता हूँ कि आप एक बार हेल्प ले लें, उसमें एक दो चेंज जो आपको लगता है कि यार ये मैंने गलती करी है तो वो चेंज कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई है। मिलते हैं dream11 IPL में। उम्मीद करूँगा आप चैनल पर सब्सक्राइब करके रखेंगे और वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आती रहें। टेलीग्राम का ये आपको दिख रहा है, इसी वीडियो से आ जाना है और ये आपको चैनल हमारा दिख रहा है।